Hello friends, welcome to my official YouTube channel. देखिए, आप सबको पता है जो अभी CGPDTM का एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, इसके रिगार्डिंग प्रीलिम्स एग्ज़ाम के रिगार्डिंग QCI ने एक ट्वीट किया है और ट्वीट में उन्होंने बोला है कि एग्ज़ाम डेट जल्द से जल्द अनाउंस करी जाएगी। अब देखिए, इस ट्वीट में हम आपको दिखा देते हैं, आप इनके ऑफिशियल अकाउंट पर जा सकते हो, ट्विटर पर QCI का अकाउंट बना हुआ है और यहाँ पर आप देखिए ये twenty one, twenty one minutes पहले इन्होंने एक ट्वीट किया है और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है QCI is looking into various aspects related to the prelim examination conducted for recruitment of examiners for patents and designs, Group A officers for office of CGPDTM. We are in active consultation with CGPDTM and shall announce the new schedule for the exam soon. तो एग्जामिनेशन डेट ये बहुत जल्दी अनाउंस करेंगे। इन्होंने यहाँ पर ऑब्वियस है लिख दिया है कि they will announce the new schedule for the exam soon. तो इसका मतलब है कभी भी कर सकते हैं, क्योंकि देखिए इनका क्या जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है एकदम क्लियर ये रहता है कि उन्हें पता है कि हाँ इस टाइम ड्यूरेशन में हमको पूरा अपना रिक्रूटमेंट प्रोसेस कंप्लीट करना है। बहुत डिले नहीं करते हैं कि दो दो तीन तीन साल लटका रहे हैं, ऐसा नहीं रहता इसमें। आप देखिए इनका पिछले भी जो आपके रिक्रूटमेंट्स हुए हैं उनको एनालिसिस करिए तो आप देखेंगे, आप वहाँ पर पता चलेगा बहुत जल्दी ये कराते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अब ये आपका एग्ज़ाम बहुत जल्दी कंडक्ट कराने जा रहे हैं। अभी तक अगर आप सोए हुए थे, आपने पढ़ाई बंद कर रखी है, तो आप वापस से आज से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि एक और अपॉर्चुनिटी मिली है। हाँ, मुझे मालूम है कि किसी किसी स्टूडेंट्स को लग रहा है कि मेरे लिए सही नहीं है या कोई पॉसिबल नहीं है दोबारा से उस डेट पर ये एग्ज़ाम देने पहुंच पाना, उनके लिए मैं समझ सकता हूं कि उनके लिए पॉसिबल नहीं है, उनको प्रॉब्लम होगी। लेकिन हाँ, अगर बाकी लोग हैं जिनको लगता है कि चलो मेरा पेपर ख़राब हुआ है, तो वापस से एक और अपॉर्चुनिटी मिली है आपको, जी जान से जुट जाइए, जितनी मेहनत कर सकते हो उतनी करिए। बहुत अच्छी जॉब है और एक रेपुटेड जॉब है और आपके लिए, सबके लिए, आपको अपना करियर के लिए, आपको अपना फ्यूचर के लिए भी बहुत हेल्पफुल रहेगा अगर आप इस जॉब पर रहते हैं तो। तो मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, आप अब अपना बिल्कुल भी टाइम मत वेस्ट करिए। जितना हो सकता है जो कुछ भी आपने रिवाइज़ किया हुआ है वापस से सब पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। और इस बार जो पेपर आएगा बहुत प्रॉपर तरीके से कंडक्ट करेंगे, क्योंकि जो पिछली बार इनसे गलतियाँ हुई हैं उनको पता है उन्होंने क्या क्या मिस्टेक करी है। पहली चीज़ तो जो आपका जम्बल्ड दे दिया था, हो सकता है आपकी बार ये जम्बल्ड नहीं देंगे, आपकी बार पूरा सेक्शन वाइज ही आपको ये देंगे और प्रॉपर जो इन्होंने बोला है कि हाँ ये सिलेबस है वहाँ से ही आपको पूछा जाए। ऐसा तो है नहीं कि आपके एग्जाम में कुछ आउट ऑफ सिलेबस था, आउट ऑफ सिलेबस कुछ भी नहीं था, बस क्या किया था सेक्शन वाइज की जगह इन्होंने जम्बल्ड दे दिए थे, तो उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हुआ था। तो हम उम्मीद करेंगे इस बार ये जम्बल्ड क्वेश्चंस ना दें, ये आपको एक प्रॉपर सिस्टमेटिक तरीके से सेक्शन वाइज, जैसे आपको हर एग्जाम्स में मिलता है कि पहले आपको क्वांट्स करना है या जो भी है, एक सेक्शन है तो उसके सेक्शन के आपको सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। और जैसा कि इन्होंने मॉक टेस्ट दिया था, मॉक टेस्ट में भी अगर आप देखते तो वहाँ पर भी इन्होंने ये बोला हुआ था, जो आप मॉक टेस्ट में दिया हुआ था वो सेक्शन वाइज था, लेकिन एग्जाम में जब आया तो सब जम्बल्ड, एकदम बिल्कुल स्टूडेंट समझ ही नहीं पा रहे हैं क्या हो रहा है ये।
तो इस बार ये जो करेंगे बहुत प्रॉपर तरीके से करेंगे। अच्छा, और बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेरी आ रहा था कि मैं पिछली बार एग्ज़ाम नहीं दे पाया हूँ तो क्या इस बार दे पाऊँगा? बिल्कुल दे पाएंगे, क्योंकि सभी के लिए एडमिट कार्ड्स रिलीज़ करेंगे। तो ऐसा नहीं कि कुछ स्पेसिफिक जिन्होंने दिया है नहीं दिया है कि तुमने नहीं दिया तो इस बार तुम्हें नहीं देना है, नहीं, क्योंकि वो पेपर ही कैंसिल हो गया है। तो जब वो कैंसिल हो गया है तो ऑब्वियस है, आपने अगर उस टाइम पर नहीं दिया है तो आपको वापस से एडमिट कार्ड आएगा आपके पास, आप दोबारा से इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, कोई इशू नहीं। हाँ, सेंटर्स के लिए हो सकता है कि सेंटर्स चेंज कर दें या फिर उसी सिटी में दूसरा सेंटर दे दें। सपोज़ मान लीजिए किसी ने बॉम्बे का स्टूडेंट है, उसने पुणे, अ, फिल किया हुआ था, वहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर चॉइस में दिया हुआ था पुणे, तब ऐसा नहीं है कि उसको पुणे की जगह कहीं और दे देंगे, देंगे पुणे में ही, बट हो सकता है कि इंस्टीट्यूट कोई चेंज कर दें, दूसरा दे दें। तो आपका जो सिटी है वो वही रहेगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ट्रैवल करना रहता है, बहुत दूर दूर से ट्रैवल करते हैं। तो ऐसा नहीं कि आपकी सिटी चेंज करके दूसरी सिटी दे दें सेंटर। और जहाँ तक है कि वो सेंटर वही रहेगा, चेंज नहीं होगा, सेंटर आपका वही रहेगा। और अगर चेंज भी होता है तो हो सकता है कि उसी सिटी में देंगे आपको, दूसरी जगह आपको अननेसेसरी परेशान नहीं किया जाएगा। इन केस अगर किसी के में ऐसा हो जाता है तो आपको उनसे कांटेक्ट करना चाहिए। कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बस मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, याद दिला रहा हूँ, अगर पढ़ाई बंद कर रखी, बुक्स वगैरह सब आपने बंद कर रखी है, अभी तक सोए हुए हैं, तो आप अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। और कोई भी इन्फॉर्मेशन आप चाहते हैं आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। हमारा WhatsApp Channel भी लॉन्च हो चुका है, WhatsApp Channel पर भी हम आपको सारा अपडेट्स देते रहेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पर भी ये आपको शेयर कर दिया गया है स्क्रीनशॉट, और इसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। So thank you very much and thank you for watching.